हेलो फ्रेंड्स, फूड अराउंड चैनल में आपका स्वागत है, आज हम बनाने वाले हैं ककड़ी की सबजी, बहुती सिंपल रेसिपी है, बहुती कम इंग्रीडियंट्स में आसानी से बन जाती है, जरूर ट्राय करना, सबसे पहले इस रेसिपी के लिए इंग्रीडियंट देख लेते हैं, आप वीडियो को पॉस्ट करके इंग्रीडियंट्स देख सकते हो, सबसे पहले हमने तीन ककड़ियों को काटके बॉयल किया हुआ है, प्रिशर कुकर में तीन विसल के साथ, सबसे पहले एक पैन में तीन टेबल स्पून प्यूर गी ले, गी को अच्छे से इसे हीट करे» जैसे कि हीट हो जाए उसमें एड करे जीरा उसी के साथ उसमें ग्रीन चिलिज़ ऑड करे हमने 3 ग्रीन चिलिज काटके लिए है आप आपने टेस्ट के हिसाब से कम जादा ग्रीन चिलिज यूज़ कर सकते हो जीरा चटकने पर आप इसमें सॉल्ट एड़ करें अपने टेस्ट के हिसाब से इसमें सॉल्ट एड़ करें फिर उसी के साथ जो काटके हमने कक्रिया ली है वो भी इसमें डाल लें और अच्छे से स्टर करें अब इसमें आपके टेस्ट के हिसाब से शुगर एड़ करें हमने आधा टेबल स्पून शुगर डाल लिए उसी के साथ एक से दो टेबल स्पून क्रस्ट बीनेट्स भी डाल दे और सबजी को अच्छे तरह मिक्स कर ले अब बारी है बटर मिल्क की हमने थ्री फॉर्थ कप बटर मिल्क मिलाया है सब इंग्रिडियंट्स को अच्छे से मिलाये और एकदम लो फ्लेम पे उसको बॉइल होने दे हमारी सबसी अलमोस्ट रेड़ी है इसमें चॉप्ट कोरियंडर मिलाएंगे और उसको अच्छे से स्टिर करेंगे अब सबसी को ढकन लगाके दो से तीन मिनिट लो फ्लेम पर पकाए और ये आपकी ककड़ी की सबसी रेड़ी है बहुत बढ़िया स्मेल आ रही है आप इसको गरम सर्फ कर सकते हैं और आपको रेसिपी कैसे लगी हमें जरूर बताए ये रेसिपी आपको बसंद आई हो तो वीडियो को जरूर लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर भी करें अगर आप इस चैनल पर नहीं हो तो चैनल को सबस्क्राइब जरूर करना ठैंक्स अलोट